डाइजेशन सिस्टम यानी कि पाचन तंत्र कभी ना कभी तो खराब होता ही है, पर अगर बार बार खराब हो तो वो बीमारी बन जाती है। खराब पेट दर्द, गैस, सीने में जलन, नॉज़ीया, कॉन्स्टिपेशन और डायरिया ऐसी कई सारी बीमारी हो सकती है। डाइजेस्टिव सिस्टम साफ रखना और उससे भी ज्यादा सही रखना बहुत ही जरूरी है ताकि आपको बदहज़मी या इंडाइजेशन ना हो। तो आज हम बताएंगे कि कैसे आप एक अच्छा डाइजेशन सिस्टम रख सकते हैं। पर दोस्तों, अब शुरू करने से पहले हमारे चैनल से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चैनल ASKIGURU को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Eat healthy food. Digestion में सबसे ज्यादा रुकावट खाना ना खाने से या फिर जंक फूड खाने से होता है। जैसे कि हम जानते हैं कि खाना नहीं खाने पर एक्सक्रीशन नहीं होता और सारे इम्प्योरिटीज और फैट्स बॉडी के अंदर से निकल नहीं पाते और फिर अलग अलग बीमारी होती है। इसीलिए खाते समय पेट भरकर हेल्दी और हैवी फूड खाइए ताकि आपका पेट फुल हो और फिर अच्छे से पेट खाली भी हो जाए। Get plenty of fibre and healthy fats. कहा जाता है कि फाइबर पेट कोशिकाओं यानी कि कोलन सेल्स को फ्यूल करता है और आपके एक्सक्रीशन में भी हेल्प करता है। इसीलिए ज्यादा से ज्यादा फूड्स जिसमें फाइबर मिलते हैं जैसे कि oat bran, legumes, nuts, seeds, vegetables, whole grains और व्हीट ब्रान खाइए। हेल्दी फैट्स जैसे कि ओमेगा 3 फैटी एसिड्स आपके पेट को फुल करता है जिससे आपके digestion में अच्छे से हेल्प होता है। Stay hydrated. Body में पानी की कमी के वजह से कॉन्स्टिपेशन होता है। पानी पीने से आपको एक्सक्रीशन करने में आसानी होगी। डॉक्टर्स और स्पेशलिस्ट बोलते हैं कि 50 टू 66 आउंसेस यानी कि 1.5 से 2 लीटर पानी तो रोज पीना चाहिए हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए, और नॉन कैफिनेटेड वाटर ही लेना चाहिए। Manage your stress. बहुत सारे रिसर्चेज और स्टडीज बताती है कि स्ट्रेस की वजह से मोस्टली इंडाइजेशन और पेट खराब होता है। स्ट्रेस नेगेटिवली अफेक्ट करता है आपके सिस्टम को और IBS, ulcers, कॉन्स्टिपेशन, डायरिया जैसी बीमारी हो सकती है आपको। How and what you are eating. जब भी आप कुछ भी खाते हैं उसे ध्यान देकर और बराबर से खाइए ताकि कोई भी अनवांटेड फूड आपके पेट में ना जाए। इसीलिए आप अच्छे से चबाकर और आराम से खाइए। अगर आप फूड पार्टिकल्स को अच्छे से चबाकर नहीं खाएंगे तो वो बड़े फूड मॉलिक्यूल आपके एयर पाइप में जाकर भी ब्लॉक हो सकते हैं। Move your body. Regular exercise digestion को इजी करने में बहुत हेल्प करता है। आपके खाने को ग्रेविटी और मूवमेंट्स डाइजेस्ट होने में हेल्प करते हैं एंड इसीलिए अगर आप मूवमेंट्स जैसे कि वॉकिंग या सिंपल एक्सरसाइज या योगा भी आसानी से कर सकते हैं। Leave your bad habits. Alcohol, smoking और भी बुरी आदतें आपके स्टमक के लिए अच्छी नहीं है। ज्यादातर कॉमन डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स इसके वजह से ही होते हैं। देर रात को खाना खाना या हाई अल्कोहल कंजम्पशन, इसके वजह से भी आपके digestion को बहुत ज्यादा इफेक्ट हो सकता है। इसीलिए अल्कोहल, स्मोक का इंटेक कम करें।
digestion प्रॉब्लम आजकल बहुत ही ज्यादा कॉमन हो गई है एंड डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स की वजह से एम्बरेसिंग यानी कि शर्मनाक सिचुएशंस जैसे कि फार्टिंग, बैड ब्रेथ या नौसिया अवॉइड करने के लिए ये टिप्स और तरीके आजमा कर देखें। अगर आपके पास भी इससे जुड़ी कोई और जानकारी है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें। तो अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों, धन्यवाद।